Hi students, welcome back to First Code YouTube channel. आज से हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम के इस सीरीज को कंटिन्यू करने जा रहे हैं और एग्जाम हमारा चूंकि 12 जनवरी 2023 को होने वाला है, तो हम लोग एकदम बीस्ट मोड में इस सिलेबस को कंप्लीट करेंगे। जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ वही पढ़ेंगे। जैसे हम लोगों ने फर्स्ट यूनिट में काफ़ी डिटेल में पढ़ा है, वैसे नहीं पढ़ना है, जो जो इंपॉर्टेंट है। जैसे अगर सेकंड यूनिट की बात करें तो प्रोसेस के स्टेट्स इंपॉर्टेंट है, प्रोसेस कंट्रोल Block आपका इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हमें पढ़ना है इसके बारे में, देखिए शेड्यूलर्स के बारे में पढ़ना है, तीन टाइप्स के शेड्यूलर्स होते हैं, और उसके बाद हमें पढ़ना है कि प्रोसेस शेड्यूलिंग एल्गोरिथम्स है डिफरेंट डिफरेंट। फिर हम लोग नेक्स्ट यूनिट में मूव करेंगे। तो थ्योरीज एकदम नहीं पढ़ेंगे, जहां पे थ्योरी पढ़ना होगा वहां पे थ्योरी पढ़ेंगे, जहां पे कॉन्सेप्ट जानना होगा वहां पे हम लोग सिर्फ कॉन्सेप्ट को जानेंगे। सो स्टार्ट करते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि एक जो प्रोसेस होता है, प्रोसेस का मतलब सिंपली क्या है, आपको पता है कि ये प्रोग्राम इन एग्जीक्यूशन है ना। कोई भी प्रोग्राम जो कि एग्जीक्यूशन में हो उसे क्या बोला जाता है, प्रोसेस बोला जाता है। तो प्रोसेस के डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स होते हैं, क्योंकि प्रोसेस पहले क्रिएट होता है, फिर हमें पता है कि वो जा करके रैम में लोड होता है, फिर उसे सीपीयू का टाइम मिलता है तो वो जा करके एग्जीक्यूट होता है, और अगर पूरा का पूरा एग्जीक्यूट हो गया तब टर्मिनेट होता है। तो हमें सिंपल समझ में आता है कि टोटल प्रोसेस के चार स्टेट्स होते हैं, लेकिन नहीं, यहाँ पे प्रोसेस के काफी सारे स्टेट्स होते हैं। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाए बेसिक के कितने स्टेट्स होते हैं, मे भी पूछ दिया जाए, तब आपको क्या टिक करना है। तो इन सारे सवालों का जवाब आज हम इस वीडियो में देखेंगे। स्टार्ट करते हैं जो हमारा सबसे फर्स्ट स्टेट होता है किसी भी प्रोसेस का, जिसे बोला जाता है New स्टेट। ठीक है, तो यहाँ पे मैं एक New स्टेट ले लेता हूं, इसको नेम देता हूं New स्टेट। New स्टेट का मतलब क्या है कि प्रोसेस अभी आपका क्रिएट हो रहा है या प्रोसेस आपका क्रिएट हो चुका है। ठीक है, नाउ जैसे ही प्रोसेस आपका क्रिएट हो गया उसके बाद ये क्या होगा, रैम में जाकर के लोड होगा, क्योंकि हमें पता है कि हम मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम आजकल यूज कर रहे हैं। मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम में क्या होता है कि काफी सारे प्रोसेस को हम लोग रैम में लाकर रख सकते हैं और सीपीयू वन बाय वन क्या करेगा, उसको एग्जीक्यूट कराता चल जाएगा। तो जो भी प्रोसेस हमारा क्रिएट हुआ है हम क्या करेंगे, उसको उठा करके रैम में ले जाएंगे। तो रैम में जो क्यू होता है उस स्टेट का नाम होता है Ready स्टेट। ठीक है, तो यहाँ पे मैं एक और स्टेट बना ले रहा हूं और इसको मैं नेम दे देता हूं Ready state, R E A D Y। ठीक है, तो New स्टेट से Ready स्टेट में ले जाने का काम किसका रहता है, लॉन्ग टर्म शेड्यूलर का, एल टी एस में लिख दे रहा हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। ठीक है, और ये जो Ready स्टेट है ये कहाँ पे है आपका भाई, तो ये रैम में है, मेमोरी में है। नाउ जब Ready स्टेट में आ गया आपका प्रोसेस, उसके बाद ये कहाँ जाएगा, ये सीपीयू के पास जाएगा। इसे चाहिए सीपीयू टाइम, है ना, ये एग्जीक्यूट करेगा तो इसे कौन एग्जीक्यूट कराएगा, ऑब्वियसली सीपीयू एग्जीक्यूट कराएगा। तो इसको जब सीपीयू टाइम मिल जाएगा, यानी कि जब ये एग्जीक्यूट होगा तब ये चला जाएगा Running स्टेट में। ठीक है, तो एक और स्टेट में यहाँ पे बना लेता हूं जिसका नेम मैं दे देता हूं Running स्टेट, Running. ठीक है, तो स्टूडेंट ये कहाँ चला जाएगा, Ready स्टेट से चला जाएगा Running स्टेट में।
और Ready स्टेट से Running स्टेट में ले जाने का काम कौन करता है, शॉर्ट टर्म शेड्यूलर। मैं एसटीएस लिख दे रहा हूं, ठीक है। और ये जो आपका जब प्रोग्राम आपका रन हो रहा है तो वो कहाँ रहेगा, प्राइमरी मेमोरी या सेकेंडरी मेमोरी? ऑब्वियसली वो कहाँ रहेगा, रैम में रहेगा, आपको पता है। और जब आपका प्रोसेस पूरा का पूरा एग्जीक्यूट हो जाएगा, यानी कि मान लिया जाए उसमें 10 लाइन के कोड थे या 12,000 जितने भी line of lines of code थे, वो सारे के सारे जब एग्जीक्यूट हो जाएंगे तो ये आपका प्रोसेस क्या कर जाएगा, टर्मिनेट कर जाएगा, जैसा कि आपका प्रोग्राम करता है, आप सभी को पता है। तो ये क्या करेगा भाई, टर्मिनेट, टर्मिनेट, है ना, ये टर्मिनेट कर जाएगा। टर्मिनेट का मतलब प्रोसेस आपका एंड हो गया, खत्म कहानी हो गया इसका। तो ये बोल सकते हैं आप कि सिंपल अगर कोई program, simple flow of execution किसी प्रोग्राम का अगर होता है तब ये टोटल इतने स्टेट से होकर के गुजरेगा। अब इसमें काफी सारे कंडीशंस आते हैं, वो कंडीशंस क्या हैं हम लोग बारी-बारी से समझते हैं। पहला कंडीशन क्या हो सकता है, ध्यान से आपको समझना है कि कोई प्रोसेस आया, Ready स्टेट में था, फिर उसे सीपीयू का टाइम मिला, वो Running में गया और अभी फिलहाल एग्जीक्यूट हो रहा है। नाउ अब मान लिया जाए उसमें कुछ लाइंस ऑफ कोड हैं, उस कुछ लाइंस ऑफ कोड में उसे क्या करना है कि किसी फाइल में कुछ डेटा को लिखना है। जैसे मान लिया जाए हमारे प्रोग्राम का कुछ आउटपुट निकला, उस आउटपुट को अगर मुझे किसी फाइल में स्टोर करना है, यानी कि मुझे क्या करना पड़ेगा, उस फाइल में राइट करना पड़ेगा। तो अगर मुझे कोई रीड राइट करना है या किसी फाइल से मान लिया जाए डेटा लेना है या यूजर से डेटा लेना है, कीबोर्ड से डेटा लेना है, तो अगर मुझे डेटा लेना है, वैल्यू को रीड करना है या वैल्यू को फाइल में राइट करना है, कुछ इनपुट आउटपुट परफॉर्म करना है, तो उसके लिए बैच ऑपरेटिंग सिस्टम में क्या होता था कि सीपीयू हमारा आइडल बैठा हुआ है, बोलेगा अच्छा प्रोसेस जाओ तुम अपना इनपुट आउटपुट करो और इनपुट आउटपुट करके आओगे तब तक हम तुम्हारे लिए वेट करेंगे। लेकिन यहां पे ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहां पे है क्या, multi programming operating system. Multi programming का कॉन्सेप्ट क्या है? मल्टी प्रोग्रामिंग क्या करता है कि काफी सारे प्रोसेसर्स को एक बार रैम में ले आता है और Running, जब Running स्टेट आपका जैसे ही खाली होगा तो यहां से दूसरा प्रोसेस उठ करके Running में चलाएगा। तो यहां पे एक्चुअली होगा क्या कि जब इसे इनपुट आउटपुट की जरूरत पड़ेगी, जब इसे रीड राइट की जरूरत पड़ेगी प्रोसेस की, तब ये बोलेगा ठीक है तुम चले जाओ Waiting स्टेट में। और Waiting स्टेट को ही Block स्टेट कहा जाता है, तो आपको है ना कंफ्यूज नहीं होना है। अगर मैं Waiting स्टेट बोलूं या मैं Block स्टेट बोलूं, दोनों क्या है, एक ही कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो ये चला जाएगा स्टूडेंट आपका Running स्टेट से, बोल सकते हैं वेट या Block स्टेट में। और ये क्यों जाएगा? ये इसीलिए जाएगा जब आपका कोई इनपुट आउटपुट ऑपरेशन परफॉर्म होगा, इनपुट आउटपुट या कोई इवेंट हो गया, ठीक है, तब ये चला जाएगा वेट या Block स्टेट में। और जब इनपुट आउटपुट इस प्रोसेस का एंड हो जाएगा तब क्या होगा बताइए, तब ये Running में जाएगा? नहीं, क्योंकि Running में तो कोई दूसरा प्रोसेस तब तक एग्जीक्यूट हो रहा होगा ना, तब इसे वापस से जाकर के कतार में खड़ा होना पड़ेगा, वापस से जाकर के लाइन में खड़े ल-, होना पड़ेगा, लाइन में लगना पड़ेगा। और फिर जब इसकी बारी आएगी, जब शॉर्ट टर्म शेड्यूलर फिर इसको क्या करेगा, शेड्यूल करेगा, उस हिसाब से सीपीयू इसको मिलेगा। I hope आप लोग समझ गए होंगे। तो ये जो पांच आपको स्टेट्स दिख रहे हैं ये जनरल स्टेट्स हैं किसी भी प्रोसेस के। और अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए, मे भी पूछ दिया जाए DRDO CEPTAM में कि, अ, प्रोसेस के टोटल कितने स्टेट्स होते हैं, तो आपको फाइव टिक करके आना है, ठीक है। फाइव टिक करके आइएगा, इससे ना ही कम ना ही ज्यादा। हाँ, इससे ज्यादा होते हैं, मैं भी आपको दिखाता हूं। तो देखिए ये जो आपका वेट या Block क्यू जो होगा ये भी कहाँ पे होगा स्टूडेंट, ये भी आपका रैम में ही होगा। कहाँ होगा, रैम में ही होगा, ठीक है। तो Ready भी आपका रैम में है, Ready क्यू भी, Running तो खैर ऑब्वियसली रैम में ही होगा, तभी प्रोसेस एग्जीक्यूट हो सकता है। और जो वेट या Block क्यू है ये भी आपका रैम में ही है। अब देखिए प्रॉब्लम कहाँ पे आनी स्टार्ट होगी। प्रॉब्लम तब आनी स्टार्ट होगी जब मान लिया जाए कि यहाँ Ready क्यू में कोई एक प्रोसेस आया और उसने कहा कि मुझे किसी फाइल में डेटा को र-, डेटा को राइट करना है, तो बोला ठीक है चले जाओ वेट स्टेट में। फिर कोई दूसरा प्रोसेस आया, वो बोला क्या कि मुझे यूजर से इनपुट लेना है, मुझे वैल्यू को रीड करना है, बोला ठीक है वेट में चले जाओ। फिर तीसरा या चौथा है, ऐसे करके अगर बहुत सारे प्रोसेस Waiting या Block क्यू में आ जाए तब यहाँ पे क्या होगा, रैम हमारा फुल होने लगेगा ना। अब रैम हमारा लिमिटेड है, रैम हमारे पास कितना होता है, एक जीबी, दो जीबी, चार जीबी, किन्हीं का सोलह जीबी, मैक्सिमम कितना होता है भाई, ज्यादा तो होता नहीं है हम लोग के पास। और सोलह जीबी भी है तो बहुत ज्यादा थोड़े है। अगर आप फोर एडोब प्रीमियर प्रो को खोल देते हैं साइड बाय साइड तो आपका सोलह जीबी जो होगा वो भी आपको अच्छा से वर्क करके नहीं देगा। तो यहाँ पे रैम हमारा क्या है, लिमिटेड है। तो चूंकि यहाँ पे अगर काफी सारे प्रोसेसेस Waiting या Block स्टेट में चले जाएं तो रैम हमारा फुल हो सकता है, इसीलिए यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या लाया गया, एक सस्पेंड वेट स्टेट का, ठीक है। देखिए मैं आपको दिखा देता हूं, यहाँ पे एक क्या होगा, सस्पेंड वेट स्टेट होगा। मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूं सस्पेंड, सस्पेंड वेट स्टेट। अब ये सस्पेंड वेट स्टेट क्या करेगा कि जैसे ही वेट या Block जो भी आपका फुल हो गया ये वाला क्यू, तो यहां से प्रोसेसेस को उठाएगा और सस्पेंड या वेट में डाल देगा, ठीक है। और जब ये हल्का फुल्का खाली हो जाएगा, यानी जो भी हो इसका स्पेस जब फ्री हो जाएगा, तब सस्पेंड वेट से क्या करेगा, प्रोसेसेस को वापस से यहाँ पे डाल देगा।
अब कई लोग बोलेंगे कि जब वेट या Block जो था ये फुल हो ही रहा है तो ये भी तो एक तरह से फुल होगा, ये भी तो रैम में ही है। नहीं, जो आपका सस्पेंड वेट है ये है आपका सेकेंडरी मेमोरी में। मैं यहाँ पूरा लिख देता हूँ, शॉर्ट में नहीं, ताकि आपको समझ में आए। ये है आपका सेकेंडरी मेमोरी में। और आपको पता है सेकेंडरी मेमोरी तो खैर हम लोग के पास बहुत है, मिनिमम कंप्यूटर में कम से कम एक सौ अट्ठाईस जीबी आजकल आता है, कम से कम, है ना, कम से कम। ऐसे तो वन टीबी हर एक में आता है, आपको पता है ना। तो सेकेंडरी मेमोरी की कोई कमी नहीं है हमारे पास। सेकेंडरी मेमोरी में सस्पेंड वेट होगा और जब Waiting या Block स्टेट बहुत ज्यादा भर जाएगा तब क्या करेगा यहाँ पे, और ये किसका काम है, ध्यान देना है, ये काम है आपका मीडियम टर्म शेड्यूलर का। इसका फुल फॉर्म मैं नीचे लिख दूंगा, एम टी एस ये सारा। तो मीडियम टर्म शेड्यूलर क्या करता है, रैम से वेट या Block क्यू कहाँ है भाई, ये है आपका रैम में। तो ये क्या करता है, रैम से उठाता है और इसको सेकेंडरी मेमोरी में एक तरह से बोले तो क्यू कर देता है। तो मीडियम टर्म, हालांकि मैं शेड्यूलर पे अलग से वीडियो बनाऊंगा, मीडियम टर्म शेड्यूलर का बेसिकली वर्क क्या है कि जब प्रोसेसेस हमारे एग्जीक्यूट्स हो रहे हैं या प्रोसेस हमारा जो भी हो स्टेट अपना चेंज कर रहा है और जहां पे भी रैम हमारा फुल होने लगे तब ये क्या करेगा कि उन प्रोसेसेस को रैम से उठाएगा और सेकेंडरी मेमोरी में थोड़ी देर के लिए उन्हें शेड्यूल करेगा, थोड़ी देर के लिए क्यू बना करके उन्हें रखेगा। ये मीडियम टर्म शेड्यूलर का काम, ठीक है। तो यहाँ पे ये काम होगा। अब देखिए दूसरा प्रॉब्लम क्या हो सकता है कि जैसे New क्या है, यहाँ पे प्रोसेस क्रिएट हो रहा है। अब प्रोसेस मान लिया जाए एक क्रिएट हुआ वो Ready क्यू में आ गया, फिर दूसरा क्रिएट हुआ वो भी Ready में, तीसरा क्रिएट हुआ वो भी Ready में। अब Ready भी कहाँ है भाई, रैम में है, ये भी कहाँ है, रैम में है। और हमारे पास मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम यानी कि रैम में मल्टीपल प्रोसेसेस एक बार में आ सकते हैं, भले ही रन होगा एक ही, लेकिन मल्टीपल प्रोसेसेस रैम में तो आ सकते हैं ना। तो यहाँ पे हमारा फिर ये भी फुल होने लगेगा। तो ऑब्वियसली यहाँ पे भी, यहाँ पे भी हमें क्या करना पड़ेगा, एक सस्पेंड Ready स्टेट लेना पड़ेगा। तो थोड़ा सा मैं इसे नीचे कर लेता हूँ क्योंकि स्पेस नहीं बचा है, ठीक है, बस हाँ इतना काफी है। तो यहाँ पे हमें क्या लेना पड़ेगा स्टूडेंट, एक लेना पड़ेगा सस्पेंड Ready स्टेट, ठीक है, suspend ready, R E A D Y, ठीक है। यहाँ पे मुझे सस्पेंड Ready स्टेट लेना पड़ेगा और जैसे ही Ready स्टेट हमारा यानी कि ये जो Ready क्यू है ये फुल हो जाता है तब कौन करेगा ये, ये भी मीडियम टर्म शेड्यूलर करेगा, क्योंकि ये है आपका रैम में और ये है आपका सेकेंडरी मेमोरी में, सेकेंडरी मेमोरी में लाइक हार्ड डिस्क में हो सकता है, ठीक है। तो ये Ready क्यू से उठाएगा और सस्पेंड Ready में डाल देगा और ये किसका काम रहेगा भाई, तो मीडियम टर्म शेड्यूलर का काम रहेगा। और जब Ready क्यू खाली हो जाएगा यानी इसका मेमोरी बच जाएगा, फ्री रहेगा, तब यहां से फिर प्रोसेसर्स को ये यहाँ पे डालेगा।
ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आ गया। नाउ अब एक बात और समझिए स्टूडेंट कि यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया कि Running, मान लिया जाए कोई प्रोसेस हमारा एग्जीक्यूट हो रहा है और अगर कोई इनपुट आउटपुट रीड राइट उसे करना है तो वो Waiting में चला जाता है। Waiting अगर हमारा बहुत सारे प्रोसेसेस Waiting क्यू में आ जाए तो रैम हमारा फुल होने लगेगा, इस कारण से सस्पेंड वेट लाया गया। अब सस्पेंड वेट से प्रोसेसेस को कहाँ ले जाना है, वापस से Waiting में ले जाना है और Waiting से उन्हें Ready में ले जाना है। फाइनली कहाँ ले जाना है, Ready में ले जाना है, ध्यान दीजिएगा। लेकिन Waiting स्टेट में प्रोसेसेस आते जा रहे हैं, आते जा रहे हैं, आते जा रहे हैं और सस्पेंड वेट में आ रहे हैं, तो सस्पेंड वेट में जो प्रोसेस पड़ा हुआ है वो तो स्टारवेशन का शिकार हो जाएगा। सॉरी, मुझे अभी टेक्निकल टर्म यूज नहीं करना चाहिए, यानी जो सस्पेंड वेट में जो प्रोसेस है वो तो Ready क्यू में जा ही नहीं पाएगा। क्यों? क्योंकि वेट और Block स्टेट तो भरा का भरा है और ये सस्पेंड वेट में ही रह जाएगा। इसीलिए यहाँ पे क्या किया जाता है कि अगर मान लिया जाए Waiting आपका ये जो वेट या Block स्टेट है ये खाली नहीं हो, तब क्या किया जाएगा, अरे ये क्या हो गया, एक मिनट, हाँ, तब क्या किया जाएगा कि इस सस्पेंड वेट से सीधे प्रोसेसेस को उठा करके सस्पेंड Ready में डाल दिया जाएगा। क्योंकि ये भी कहाँ है भाई, सेकेंडरी मेमोरी में ही है ना, तो यहाँ से सीधा इसे कहाँ डाल दिया जाएगा, सस्पेंड Ready में डाल दिया जाएगा। और जैसे ही Ready क्यू में स्पेस खाली होगा ये Ready क्यू में जाएगा और शॉर्ट टर्म शेड्यूलर इसे शेड्यूल करके सीपीयू एलोकेट कर देगा। क्योंकि फाइनली सस्पेंड वेट से कहाँ जाना है, Ready में ही जाना है ना, वो वेट Block में जाएगा और फिर Ready में जाएगा, लेकिन वेट Block तो ऑलरेडी फुल है तो जा ही नहीं सकता है, ये यहाँ का यहीं रह जाएगा, एग्जीक्यूट नहीं हो पाएगा, इसलिए यहाँ से ये सस्पेंड Ready में चला जाएगा। ठीक है, तो ये था स्टूडेंट आपका सिंपल प्रोसेस का कॉन्सेप्ट, प्रोसेस स्टेट्स का कॉन्सेप्ट बेसिकली। ठीक है, कि कितने प्रोसेस के स्टेट्स होते हैं, कैसे कैसे कौन सा स्टेट कन्वर्ट होता है किस स्टेट में, ये मैंने आपको बता दिया। अब थोड़ा सा मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जो मैंने, अ, एल टी एस वगैरह लिखा है। एल टी एस इसका मतलब है स्टूडेंट लॉन्ग टर्म शेड्यूलर, ठीक है, S C H E D U L E R. उसके बाद है आपका, मैंने क्या बोला, M T S. M T S का मतलब है मिड टर्म शेड्यूलर या मीडियम टर्म शेड्यूलर, ठीक है, मीडियम टर्म शेड्यूलर। और एक है आपका एस टी एस, ये है आपका शॉर्ट टर्म शेड्यूलर, ठीक है। नाउ अब यहाँ पे स्टूडेंट प्रोसेस का कॉन्सेप्ट जो था प्रोसेस स्टेट का वो एंड हो गया। एक बात मैं और बता देना चाहता हूं, देखिए हमारा जो प्रोसेस है वो अगर प्रिमिटिव है, प्रिमिटिव कहने का मतलब क्या हुआ मैंने अभी आपको बताया नहीं है। प्रिमिटिव कहने का मतलब क्या है कि हमारा प्रोसेस में मान लिया जाए टाइम क्वांटम कुछ दिया हुआ है कि कुछ जो हमारा प्रोसेस है, देखिए जैसे मान लिया जाए कि एक प्रोसेस है P1, प्रोसेस क्रिएट हुआ, ये चला गया Ready क्यू में, ठीक है। अब Ready क्यू में जब ये गया तो अभी ये वेट कर रहा है कि कब इसे सीपीयू एलोकेट होगा। शॉर्ट टर्म शेड्यूलर ने सीपीयू को एलोकेट किया तो ये अपने समय पे गया और एग्जीक्यूट हो रहा है। मान लिया जाए एग्जीक्यूट होते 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 इसका टाइम क्वांटम एंड हो गया। अब चूंकि मैंने अभी टाइम क्वांटम नहीं पढ़ा है इसीलिए मैं नहीं बताना चाह रहा था, लेकिन प्रोसेस स्टेट पढ़ा रहे तो बताना पड़ेगा। टाइम क्वांटम मतलब क्या हुआ कि हमने सारे प्रोसेसेस को कुछ टाइम दिया हुआ है कि प्रोसेस वन पाँच सेकेंड, प्रोसेस टू पाँच सेकेंड, प्रोसेस थ्री पाँच सेकेंड, प्रोसेस फोर पाँच सेकेंड, सारे सारे पाँच पाँच सेकेंड रन करेंगे। किसी का अगर छह सेकेंड है, आठ सेकेंड है तो वो दूसरी बारी में फिर अपना खत्म करेगा। तो अगर मान लिया जाए वो एग्जीक्यूट कर रहा था और अभी बचा हुआ है उसका, लेकिन टाइम क्वांटम एंड हो गया, तो जैसे ही टाइम क्वांटम एंड होगा तो ये वापस से कहाँ चला जाएगा, वापस से चला जाएगा Ready क्यू में, और जो दूसरे प्रोसेस होंगे उनको मौका दिया जाएगा। तो ये वापस कब जाएगा, जब मान लिया जाए टाइम क्वांटम एंड हो गया, ठीक है। टाइम क्वांटम जो था, थोड़ा लाइट कलर से लिख देते हैं, जो आपका टाइम क्वांटम था वो एंड हो गया। अगर टाइम क्वांटम, ठीक है, टाइम क्वांटम अगर एंड हो गया, या क्या हो सकता है कि कोई प्रोसेस P1 एग्जीक्यूट हो रहा था, उसी समय Ready क्यू में रैम में कोई एक ऐसा प्रोसेस आ गया P2 P3 जिसका प्रायोरिटी ज्यादा था, जो प्रोसेस अभी Running में है उससे काफी ज्यादा हाई प्रायोरिटी है इसका, तब क्या होगा, ये जो प्रोसेस Running में था ये वापस से चला जाएगा रैम में और हाई प्रायोरिटी वाले प्रोसेस को सीपीयू एलोकेट किया जाएगा। ये जब हम पढ़ेंगे प्रायोरिटी बेस्ड शेड्यूलिंग एल्गोरिथम तब उसमें हम देखेंगे इस कॉन्सेप्ट को, लेकिन अभी मैं डायग्रामेटिकली समझाना चाह रहा हूं तो वो समझिए आप। तो अगर कोई हाई प्रायोरिटी, प्रायोरिटी का, हाई प्रायोरिटी का प्रोसेस आता है तब ये कहाँ चला जाएगा, Ready क्यू में। तो ये टोटल कहानी आपका होने वाला है प्रोसेस स्टेट्स का। जब कोई प्रोसेस एग्जीक्यूट हो रहा है तो इससे बाहर कहीं आपका प्रोसेस नहीं जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। तो चलिए आज के इस वीडियो को एंड करते हैं यहीं पे। और जो हमारे चैनल पे नए हैं उनको मैं बता देना चाहता हूं कि हमारे चैनल पे ऑपरेटिंग सिस्टम का कंप्लीट प्लेलिस्ट मौजूद है। अगर आप इस प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं कर रहे हैं तो इस प्लेलिस्ट को एक्सेस कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। और जो नोट्स होता है स्टूडेंट, जैसे आपको ये नोट्स दिखा लिखा हुआ, तो ये सारा नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ के फॉर्मेट में प्रोवाइड करा दिया जाता है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट लेक्चर में, जहां पे हम लोग डिस्कस करेंगे प्रोसेस कंट्रोल Block। हमें सिर्फ वही टॉपिक पढ़ना है जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Thanks for watching.